आम का सीजन चल रहा है और हमारे पास kreo वालों ने भेज दिया है आम, और इस आम से आप खेल सकते हो गेम। भाई ये जो आप पेटी देख रहे हो इसके अंदर इनका mango एडिशन वाला kreo Chimera mouse है और ये mouse इनका काफी पॉपुलर है एंड ये सीजन के हिसाब से इन्होंने mango एडिशन में निकाल दिया है, फुल mango वाली पैकिंग। mouse कम आम ज्यादा लग रहा है तो इसको खा पाएंगे, चला पाएंगे, क्या क्या कर पाएंगे। डब्बा खोलते हैं, डब्बा भी पेटी जैसा लग रहा है जैसे आम नहीं आते।
Match found.
यहाँ पे ऐसी पेटी हमारे को मिल जाएगी 100% आर्टिफिशियल, क्योंकि आम नहीं है ना। और यहाँ पे काइमेरा बेस्ट क्वालिटी आम के पत्ते specially selected and carefully packed, 100% original. और यहाँ पे ओरिजिनल की स्पेलिंग गलत, पेटी में ज्यादा एक्साइटमेंट लगा दी। और इधर भी पूरी यहाँ पे इंफॉर्मेशन दे रखी है, ग्राम्स ग्राम्स ये क्वांटिटी वगैरह। ये पक्का आम की बात होगी। अरे भाई साहब ये आम खास है, कितना खास है। और यहाँ पे हमारे को एक नोट मिलता है kreo की तरफ से, फुल एकदम हैंड रिटन नोट है। मैं यहाँ पे दिखाता हूँ, वीडियो पॉज करके देख लेना। और ये kreo के सीईओ ने लिखा है, फुल पर्सनल कनेक्शन। और भाई सिर्फ यहाँ पे mouse ही नहीं, भाई टॉफी डाल रखी है इसमें। यहाँ पे पार्ले की mango byte और यहाँ पे पल्स, पेट पूजा फिर कम दूजा। kreo के स्टिकर है इसके अंदर और ये कुछ एक्स्ट्रा चीजें। ओ ओके, यहाँ पे हमारे को इसकी कुछ यूजर मैनुअल गाइड वगैरह मिल जाएगी। एंड यहाँ पे और मामला है भाई, एक तो ऑयल सनस्क्रीन मिल जाएगी सनस्कूप वालों की तरफ से, और Chemist at Play का under आर्म रोल ऑन। गर्मियां चल रही है भाई, क्या करें, आम के साथ फुल ख्याल रखो स्किन का भी, और गेमिंग कर करके पसीना आ जाए, स्मेल नहीं आनी चाहिए भाई साहब, under आर्म लगा लेंगे। और क्या है भाई, भैया लॉलीपॉप, I mean देसी पॉप्स चूसने के लिए।
अश्लील है ये लोंडा।
ओए ओए भाई स्टिकर विकर दे रखे ओपी के। और यहाँ पे ये हमारा mouse है भाई, mouse पूरा आम वाला मामला है। उसके अलावा ये mouse की एक्सेसरीज हो जाएंगे I think, जो जो मतलब ये मेन बॉक्स में देते हैं वो ये आम वाले बॉक्स में आपको मिलेगा, जो special edition है। एक्स्ट्रा स्विचेस हो गए और ये इसकी केसिंग हो गई, यहाँ पे इसकी केबल हो गई। उसके अलावा एक स्विच पुलर इन्होंने दे रखा है, स्टिकर मैं आपको दिखाई चुका हूँ। एंड टॉफी वॉफी दे रखी है भैया। और ये क्या है, ये जिन्होंने इनका बॉक्स डिजाइन किया होगा ना, फॉक्स माई बॉक्स, उन्होंने अपनी ब्रांडिंग डाल रखी है। अगर भाई तुम्हारे को भी डब्बे पैक कराने, और यहाँ पे सब कुछ लिखा है कोलैबोरेशन। डब्बा खोल के गंद अलग मच गया टेबल पे। <laughs> तो भाई ये आ जाता है हमारा mouse, पूरा mango वाला कलर कर रखा है, green yellow red orange, full यहाँ पे अलग अलग कलर स्कीम यूज कर रखी है। बाकी जो पूरा mouse है ना वो पूरा सेम है, जो kreo Chimera mouse है। वैसे हमने रिव्यू कर नहीं रखा, हमने पहले मंगवाया भी था बीच में जब kreo के बहुत सारे प्रोडक्ट मंगवाए थे तो मैं कर नहीं पाया था, बट अच्छा हुआ इन्होंने special edition खुद से भेज दिया, तो इसका रिव्यू भी हो जाएगा और स्पेशल बातचीत भी हो जाएगी। और हाँ, स्पेशल से याद आया भाई, इसके सिर्फ और सिर्फ 31 पीसेस इन्होंने लॉन्च करे हैं। तो आप में से जिनको ये पसंद आएगा ये कलर थीम और mango वाला फुल हिसाब किताब, तो आप में से 30 लोग इसको ले सकते हैं, लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। थर्टी फर्स्ट वाला मेरे पास है, तो मैं तो पहले ही ले चुका हूँ। <laughs> और भाई हमारा सेवन बटन वाला mouse है, सिक्स प्लस वन, दो मेन क्लिक हो गए स्क्रॉल और एक बीच का DPI button, forward backward button मिल जाएगा और एक नीचे हमारे को यहाँ पे स्विच बटन मिल जाता है और नीचे यहाँ पे हमारे को ऑन ऑफ बटन मिल जाता है, इधर टाइप सी पोर्ट मिल जाएगा फॉर कनेक्शन एंड चार्जिंग। और भाई ये mouse हमारा कस्टमाइजेबल है, यानी कि ये ढक्कन आप निकाल के जो हनीकॉम्ब शेल है इसकी जगह हम प्लेन वाला शेल भी लगा सकते हैं। और भाई इसकी भी लुक्स काफी सही लग रही है। वैसे लुक्स के बारे में आप मुझे बताओ, ये काफी सब्जेक्टिव चीज होती है, किसी को कोई चीज पसंद आती है किसी को नहीं आती। मेरे को काफी ना मतलब ऐसे ऐसे टेस्टी सा फ्लेवर लग रहा है, देख देख के पता नहीं ऐसा लग रहा है mouse को <laughs> खा जाऊं, लग रहा है नहीं लग रहा, आप बताओ मेरे को कमेंट करके। और भाई कस्टमाइजेशन सिर्फ यहां तक ही नहीं है, इसका फ्रंट वाला पार्ट भी हम ये रिमूव कर सकते हैं एंड इसके अंदर हमारे को स्विच पुलर मिलता है, यहां से हम इसके स्विचेस निकाल सकते हैं और दूसरे एक्स्ट्रा स्विचेस जो इसके बॉक्स में वो हम यहाँ पे लगा सकते हैं। अब तुम कहोगे कि भैया दो स्विच का फायदा क्या है, इसके अंदर एक साइलेंट स्विचेस हैं जो एक्स्ट्रा बॉक्स में आते हैं ब्राउन वाले, उसके अलावा जो ये पिंक वाले स्विचेस हैं ये क्लिकी वाले हैं। मैं दोनों की साउंड सुनवाता हूँ, ये तो क्लिकी वाले हो गए, ये साइलेंट स्विच हो गया। अगर आपको ज्यादा चक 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 पसंद नहीं है तो आप साइलेंट स्विचेस लगा सकते हो और फ्यूचर में कभी आपका स्विच खराब हो जाए तो आप अलग से स्विचेस बाय करके इसमें लगा सकते हो। हुआनो के स्विचेस इसके अंदर यूज कर रखे हैं जिनकी लाइफ अच्छी खासी होती है। और यहाँ पे अगर mouse के डिजाइन की बात करते हैं तो हमारे को सिमेट्रिकल शेप में mouse मिलता है, लेफ्ट हैंडेड हो आप राइट हैंडेड हो दोनों लोग इसको चला सकते हैं। एंड जो mouse का वेट है वो हमारे को 77 ग्राम्स के आसपास मिलता है। wireless mouse है ये, तो Battery भी इसके अंदर है, तो उसके हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। एंड ये ज्यादा लाइट वेट साइड भी नहीं मैं कह सकता, बट यस डिसेंट साइड है अगर एक gaming mouse के हिसाब से देखते हैं। और भाई mouse के अंदर मिल जाएंगे फुल ऑन लाइट के तड़के, जैसे हनीकॉम्ब शेल अगर आप लगाओगे ना तो अंदर kreo का लोगो के अंदर आरजीबी जल रही है और बाहर है आरजीबी स्ट्रिप। और ये mango फ्लेवर वाले mouse के साथ जो आरजीबी के मजे आ रहे हैं ना वो बहुत ही जबरदस्त है। और भाई इसके आरजीबी के इफेक्ट्स हम चेंज भी कर सकते हैं इसके सॉफ्टवेयर में जाके, यहाँ पे हमारे को डिफरेंट डिफरेंट इफेक्ट्स मिलते हैं जो काफी सही लगते हैं। और नीचे हमारे को पीटीएफई फीट मिलते हैं, इसके पीटीएफई फीट अच्छे खासा स्मूथ है। जैसे इसको टेबल पे रख के हम इसको स्लाइड करते हैं ना, अगर थोड़ा सा पुश भी करते हैं तो अच्छा खासा mouse आगे स्लाइड हो जाता है, जिससे पता लगता है कि पीटीएफई फीट अच्छी क्वालिटी के लगा रखे हैं। बट हाँ एक चीज मेरे को फील हुई, अब ये mouse कब पैक हुआ है कैसे पैक हुआ है, इसके बॉक्स के अंदर जो इतना सारा मटेरियल है ना वो इसके पीटीएफई फीट के साइडों में अंदर घुस चुका है, तो पीटीएफई फीट थोड़े से रिमूव हो गए। तो अगर आप भी इसको ऑर्डर करोगे तो माइट भी आपके डब्बे में भी ऐसे हो सकते हैं, तो वैसे कोई दिक्कत नहीं है। उसको अगर आप प्रेस करते हो चिपक जाता है, नहीं चिपके तो थोड़ी सी ग्लू डाल लेना, ये पैकिंग की वजह से हुआ है मेरे हिसाब से। एंड भाई अगर बात करते हैं तकनीकी और सेंसर की, भाई ये mouse आता है पिक्सार्ट 3325 सेंसर के साथ। एंड ये जो सेंसर है गेमिंग ग्रेड वाला सेंसर है, अगर आप esports वगैरह खेलते हो तो ये कहीं पे ऐसा डिसअपॉइंट नहीं करता। और इस mouse के अंदर हमारे को 1000 हर्ट्ज का पोलिंग रेट मिल जाता है, यानी कि आपकी जो लेटेंसी है वो 1 मिली सेकंड के आसपास मिलेगी। पोलिंग रेट का चार्ट आ रहा होगा आपके सामने स्क्रीन पे, वीडियो पॉज करके देख सकते हो। और ये जो पोलिंग रेट है मैं डोंगल के हिसाब से बता रहा हूँ, ब्लूटूथ पे हमारे को पोलिंग रेट 135 हर्ट्ज का मिलता है। और यहाँ पे डोंगल ब्लूटूथ की बात कर रहा हूँ भाई, ट्राई मोड कनेक्टिविटी के साथ ये mouse आता है, मतलब आप इसको wired भी यूज कर सकते हो, वायरलेसली आप डोंगल और ब्लूटूथ दोनों तरीके से यूज कर सकते हो, तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। जिस भी टाइप का आपका कनेक्शन हो, मान लो ब्लूटूथ से फोन या टैबलेट पे कनेक्ट कर लिया, डोंगल के थ्रू पीसी से कनेक्ट कर लिया और पीछे से हम उसको शिफ्ट कर सकते हैं इसके बटन से, तो on the go different devices पे आप चाहो तो चला सकते हो। और मैक्सिमम डीपीआई हमारे को इसके अंदर 12,400 मिलती है। भाई जिसके पास मल्टी स्क्रीन का सेटअप हो वहां पे ज्यादा डीपीआई समझ में आती है, बट गेमिंग में आप बताओ मुझे काउंटर स्ट्राइक में बंदा घुमा रहे हो आप, क्या कर रहे हो इतनी डीपीआई के साथ? मैं वैसे मैक्सिमम 1600 या मैक्सिमम टू मैक्सिमम 3200 डीपीआई यूज करता हूं। आप कितनी यूज करते हो मेरे को कमेंट में बताओ। एंड यस, इस mouse के अंदर हमारे को Software support भी मिलता है, फुल ऑन कस्टमाइजेशन वाला मामला है। आओ एक बार सॉफ्टवेयर भी दिखाता हूँ। इसका जो सॉफ्टवेयर हमारा को कुछ ऐसा मिलता है, यहाँ पे हमारा mouse बना हुआ है, सारे के सारे बटन हम यहाँ कस्टमाइज कर सकते हैं भाई, कोई भी बेसिक फंक्शन, कोई भी मैक्रो, कोई भी कॉम्बिनेशन हम यहाँ इसके ऊपर लगा सकते हैं। और एक ही नहीं, सारे बटन कस्टमाइजेबल है, मैक्रो हम यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं अपने हिसाब से। सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाएगा, pointer accuracy, scroll speed, firing speed and polling rate यहाँ पे चेंज कर सकते हो। और डीपीआई के ऑप्शंस भी यहाँ पे हमारे को मिल जाएंगे जो ऑन द गो चेंज करवाओगे फ्रॉम मिनिमम 800 टू मैक्सिमम 10,000। और आरजीबी के ऑप्शन मिल जाएंगे, डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पे इफेक्ट्स है हमारे आरजीबी के, जो मैं आपको दिखा रहा था, इसकी आरजीबी आप चेंज कर सकते हो। और प्रोफाइल्स यहाँ पे मिल जाएंगे, अलग अलग गेम के आप अलग अलग प्रोफाइल बनानी हो या अलग अलग वर्क फ्लो की प्रोफाइल बनानी हो तो आप इस mouse की वो भी बना सकते हो। और भाई जैसे कि wireless आइटम है तो Battery बैकअप बहुत मैटर करता है। अप टू थर्टी आवर्स का Battery बैकअप आपको मिलेगा, बट ये जो थर्टी आवर्स का Battery बैकअप है ये डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशन पे वेरी कर सकता है। डोंगल मोड पे यूज कर रहे हो, ब्लूटूथ मोड पे यूज कर रहे हो, आरजीबी आपकी ऑन है ऑफ है, कितने पोलिंग रेट पे आप यूज कर रहे हो, पोलिंग रेट से भी Battery बैकअप का कंजम्पशन ऊपर नीचे हो जाता है। तो आराम से आप 25 टू थर्टी आवर्स का Battery बैकअप इस mouse से निकाल पाओगे, जो कि काफी अच्छा खासा है। और वैसे भी अगर गेमिंग करते हुए लगता है Battery डाउन होगी तो wired चला लो, मतलब गेमिंग सेशन नहीं रुकेगा आपका, गेम भी खेल रहे हो, चार्जिंग भी चल रही है। एंड भाई अगर बात करते हैं Gaming Experience की, तो जो सेंसर इसके अंदर मिलता है गेमिंग में, उससे मेरे को कोई ऐसा दिक्कत नहीं है। एक तो वन थाउजेंड हर्ट्ज का पोलिंग रेट है तो लेटेंसी में ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं आती। फ्लिक शॉट्स अगर आप लेते हो ना, esports खेलते हो तो तेज तेज mouse घुमाओगे तो उसके अंदर भी जो सेंसर है ना, ऐसा कुछ मिस वगैरह नहीं होता कि हाँ एकदम से इनपुट लेना बंद कर जाए कुछ है, वो प्रॉब्लम भी मेरे को इसके अंदर नहीं आई। बाकी पीटीएफ इसके अच्छे हैं, काफी स्मूथ है। बाकी किस टाइप का आप mouse पैड यूज करते हो उस पर भी डिपेंड करता है आपको कैसी परफॉर्मेंस मिलेगी आपके mouse से। ओवरऑल गेमिंग के अंदर ऐसा जिस mouse से कोई इशू नहीं आएगा। एंड अगर बात करते हैं Conclusion की, ये mouse आपको 4000 का मिल जाएगा। अगर आपका 4000 तक का बजट है और ये mango शैंगो वाले आपको मजे लेने हैं, ऐसा mouse आपको अपने सेटअप पे लगाना है तो डेफिनेटली आप उसको कंसिडर कर सकते हो। फीचर पैक्ड है, ट्राई मोड कनेक्टिविटी, अच्छी स्पेसिफिकेशन, अच्छा सेंसर, तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं आएगी। बाकी आपके क्या थॉट्स है इस mango एडिशन वाले mouse के एंड अगर आपको अपने लिए लेना है भाई थर्टी पीसेस limited edition और दोबारा स्टॉक में नहीं आएगा, तो अगर पसंद आ रहा है तो लिंक है डिस्क्रिप्शन में जाके चेकआउट कर सकते हो। बाकी वीडियो पसंद आई लाइक मारो, और कोई रिव्यू चाहते हो किसी और gaming mouse का जो इसी प्राइस के आसपास हो, आप यूज कर रहे हो और अच्छा हो बुरा हो कैसा हो, अपना एक्सपीरियंस शेयर करना हो, सब भर डालो कमेंट सेक्शन में, पढ़ते हैं भाई। पहली बार सब्सक्राइब मारो, मिलता है नेक्स्ट वीडियो, अब तक के लिए बाय।